हेलो एबरीवन कैसे हुआ आप लोग सबको मेरा परणाम सबको मेरा नमस्ते श्यमानिया मैं हो देश बंदु बागणा यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत करता हूँ और आज मैं जा रहा हूँ अपने गाउं से धौंत्री से देरादून की तराफ और आपको रास्ता कैसा है रास्ता क्या है और रास्ते में क्या क्या है कितने घंटे का रास्ता है यह सब आपको बताऊंगा तो मेरे ब्लॉग चैनल के साथ आप बने रहेगा तो गाइस यह मेरा गाउं है धौंत्री बहुत ही खूपसरत बहुत ही प्यारा गाउं है और सुबह के साथ बज़ कम से कम 20 मिन यहां पर हो गए हैं खड़े खड़े हैं मेरा इस पर डिस्क लगी हुए है और बगल में चाचे जेव लोगों का है रुपाई लगवक कम्प्लीट हो गई है सबके और खेद बहुत प्यारे लग रहे हैं और यह गेट है यहां पर यह जो रोड सीधी जा रही है कि देवत्तरकासी को जोड़ती है और यह जो नीचे की तरफ आ रही है जरी कि तरफ में खड़ा हूं यह लम गाउं रिशीकेश देहरादून जहां भी आप जाना चाहों जाते हैं कि आसा कुछ दिख रहा है यहां से यह रास्ता है मुस्किल से 2.500 मिटर निचे होगा रोड से गाउं और आज के मौसम की बात की जाए तो खिली हुई है तो गाइस दो रास्ते हैं गाउं के यह किदर से भी है सामने से गाउं में जाता है और यह सामने मार्केट है और गोवी की फसल लगा रहे हैं यहां पर भाईजी लोग हैं बहुत अच्छी हो रखिया तो गाइस मैं पहुंच चुका हूं लंगा हूं मार्केट मैं मेरे गाउं धौंतरी से और लंगाउं तक आने मुझे आदा घंटा का टाइम लगा तक मैं पहुंच चुका हूं अब मैं यहां से रिसी केस के लिए बस पकड़ूँगा और यह वाली बस एकदम फुल हो चुकिए दूसरे बस का वेट करूँगा आज कल यहां तरह सीजन तो मुझे थोड़ा सा देर हो गई और यह बस एकदम फुल हो गई वैसे डिरेक्ट देरादन उनके लिए भी मिल जाती है यहां से बस लेकिन मेरी गाड़ी है रिसी केस में इसलिए मुझे रिसी केस जाना पड़ेगा मुझे तो मुझे बस। झाल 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 तक में आया हूँ